चलिए ये आपके 2010 के एक्जाम में पूछा गया था बहुत नुक्सान हो रहा है अब सभी का एक कोश्चन है इसका पार्ट वन करेंगे दो पार्ट आया और इस टाइप के कोश्चन साथ नंबर में पूछे जाते हैं सिर्फ परसंटेज निकालके बता दो साथ नंबर में क्या बोल रहा है कोश्चन के अंदर के कामनी लिमिटेड प्लैनिंग टू रेज हनॡ्रेट करोड इसने डिससाइड किया हुआ है प्लैनिंग किया हुआ है के ससरे करोड रुपय है issue 13% debenture और कैसे 13% इसने debenture issue करना है 10 रुपे discount पे या 10% discount पे और underwriter expense 4% और हमारा एक खर्चा होगा underwriter मतलब जो हमारे debenture वगरा बिकवाता है उनके लिए payment करना होता है that is underwriter expense तो underwriter expense 4 रुपे, 4% find out the cost of debenture each of the following cases if debenture are irredeemable तो अभी जो हमने सीखा है मेरे इसाब से ये irredeemable का part चल रहा है तो यही formula लगा के हम first part को कर लेते हैं तो sir आपको क्या निकालना है KD निकालना है sir KD का formula क्या है 1 interest 1 minus में T divided by NP into में 100 sir NP पहले निकाल दू मैं NP की बात करें NP क्या है sir NP है हमारा यहाँ पे 100 रुपए का एक था अब यहाँ पे देखो debenture का face value 100 रुपए का एक है minus 10 रुपए का discount और minus 4% किसके ओपर face value के ओपर तो minus 4 रुपए तो net proceeds कितना होगा यानि आपके पास जो payment आएगा ultimately एक debenture पे आपको पूरे 100 करोड़ पे नहीं निकालना आप एक debenture पे निकाल लो चाहे आप 10,000 debenture पे निकाल लो बात हुई है ठीक है ना एक debenture पे निकाल तो एक debenture पे हमारे कितने पैसे आएंगे 96 रुपए अब यहाँ question में कहीं भी tax given है कह रखा है last में assume करो tax कितने percent है 35% अब formula लगा दे sir interest कितना बनता है interest 10% है हमेशा याद रखना interest calculate always on face value तो face value कितना है sir हमारा 100 रुपए इसके उपर 10% का ब्याज कहां लिखा है sorry 13% है 13% मैंने 10% गलत पढ़ लिया 13% है तो ब्याज क्या आएगा 13 ब्याज क्या आएगा 13 1-T 1-T क्या है 0.35% ऐसे लिख सकते हैं divided by NP NP कितना है हमारा 90 86 आएगा अच्छा 86 86 86 into में 100 क्या आएगा परसंटेज बता हूँ 9 पॉइंट एक्च्छल आपका परसंटेज जो पढ़ा डिबेंचर का वो 9.88% हाला कि आप 13 रुपय जरूर दे रहे हो लेकिन टेक्स सेविंग विविंग सब निकाल के आपको 9.825 परसंटेज पढ़ा 4-4 नंबर की कोश्चन आये थे ये 8 नंबर का 4 नंबर का काम खदम क्लियर है यहां तक कोई दिक्कत NP फिर से NP क्या होता है नेट प्रोसिट्स एक बार पीछे देखते है सर NP होता है फेस वेल्यू में डिसकाउंट माइनस कर दो प्रीमियम है तो प्रीमियम एड कर दो और फ्लोटेशन कॉस्ट है तो माइनस कर दो फ्लोटेशन कॉस्ट क्या होता है परसंटेज गीवन जैसे की पर एक्जामपल अंडर राइटर कमीशन मैं एड ओन करता रहूंगा जैसे की बैंक चार्ज तो ये माइनस कर दो तो मैंने भी क्या किया सर मैंने भी 100 रुपे फेस वेल्यू लिया 10 परसंट डिसकाउंट माइनस किया 4 परसंट फ्लोटेशन कॉस्ट था तो 4 परसंट इसके उपर निकालके माइनस किया बच्चा कितना 86 डिवाइड करके अंसर निकालके येस अंडर राइटर यानि अंडर राइटर कोई भी एनी काइंड ओफ एक्सपेंस आप स्टार्टिंग में इसू करने के लिए बीयर करोगे तो तो that is a flotation से सेविंग कर रहे हो क्योंकि आप 35% टेक्स तो बचाई लोगे इस खर्चे के उपर 35% बचेगा तो ultimately आपका खर्चा 65% बनेगा तो हम यहाँ पे इसको 65% से इंटू कर रहे हैं आप चेक भी करोगे तो जितना टेक्स होता है उतना सेविंग हो जाता है आपका उस खर्चे के उपर यानि खर्चा बढ़ेगा तो टेक्स भी बचेगा खर्चा घटेगा तो टेक्स बढ़ेगा जो कि हमें देना है चलिए सर अगले फॉर्मूले के तरफ चले नेक्स फॉर्मूला क्या कहता है रीडीमेबल अब रीडीमेबल में एक टेंशन है फॉर्मूला पहले लिख देता हूँ क्या कहता है रीडीमेबल में यानि केडी इसको भी केडी बोलेंगे इंट्रास्ट वन माइनस में टी ठीक है इसके बाद प्लस आरवी माइनस एन पी डिवाइड़ बाई एन आरवी प्लस एन पी डिवाइड़ बाई टू ये एक छोटा सा फॉर्मूला है जब कौन सा होगा अब लॉजिकली समझते है ये फॉर्मूला ऐसा क्यों बन गया भाई अभी तो आसान चल रहा था सब सबसे पहले इनके जो शौट वर्ड लिखे हैं उसको लिख देता हूँ आरवी का मतलब है रिडिमेबल वैल्यू रिडिमेबल वैल्यू एन पी तो पहले लिखी चुके है और बाकि सारी जानकारी आपको पता है एन का मतलब है टाइम 10 साल 5 साल और 2 फॉर्मूले का पार्ट चलिए इस फॉर्मूले को समझते हैं ऐसा क्यूं हो रहा है फॉर्मूला मैंने लिखा मैं फटा फट लिख देता हूं KDR is equal to I1 माईनस में T प्लस RV प्लस था np मैंने प्लस लिख दिया मैनस लिख दिया divided by n और इस सभी के नीचे RV प्लस में NP divided by 2 अब KDR का मतलब D का मतलब हूं का मतलब होता है cost, खर्चा हमने पीछे वाले point में देखोगे, तो हमने उपर रखा है खर्चा, actual खर्चा हुआ कितना हमारे pocket से, और divided by कितना पैसा आया, और percentage निकाल लिया हमने, अब अगर हम इस point में खर्चे की बात करें, तो खर्चा हमारा fluctuate होता रहता है समझो, कैसे खर्चा हमारा fluctuate होगा जैसे मान लो, आप से मैंने लिए 100 रुपए, तो ये क्या हो गया, net proceeds आप से कितने लिए मैंने तो ये क्या हो गया net proceeds, मुझे मिल गए 100 रुपए यही तो सीखा है, और मैंने promise किया, कि मैं आपको return एक सो पांच रुपए करूँगा, that is redeemable value जो value redeem करूँगा तो मेरा अभी देखा जाए ultimately ये पांच रुपए का extra burden आएगा मेरे उपर payment करते टाइम पर मैंने लिया तो 100 ही लेकिन payment कितना करने जा रहा हूं मैं 105 तो यानि आपका एक पांच रुपए का और खर्चा है और ये पांच रुपए का जो expense है ना, ये expense अभी नहीं होगा, ये जितने साल बाद वापस करूँगा, उतने साल बाद suppose मैंने कहा कि 5 साल के बाद आपको वापस करूँगा मैं पैसे तो अगर पाँच रुपे मुझे पाँच साल के बाद देना है तो according to the prudence principle आपको पता है कि अगर future में आपको पता चल चुका है कि आपको पाँच रुपे का नुकसान होगा तो उसकी entry कब करें आज ही कर लें यही सिखाए जाता है तो अगर उसकी entry हमें आज ही करना है तो law यह कहता है कि अगर आपका ऐसा कोई खर्चा हो तो उसको आप over the year spread करके बाद दो यानि कितने सालों में बाद देना चाहिए इस 5 रुपे के खर्चे को 5 सालों में और एक साल का खर्चा कितना हो जाएगा अगर इस 5 रुपे के खर्चे को मैं बाद दू तो एक साल का खर्चा एक और जो debenture का हम rate निकालेंगे वो current year का निकालेंगे एक साल का rate होता है यह ऐसा थोड़ी है हर साल का एक rate निकाल दिया वो जिन्दकी बर चलता रहेगा हर साल का rate है तो इस साल मेरा खर्चा एक तो 10 रुपे ब्याज का तो है ही है प्लस एक रुपे मेरा एक और खर्चा है आप समझो इस बात को 10 रुपे कौन सा खर्चा? इंट्रस्ट अब मान लेते हैं tax हमारा है तो आप क्या बोलोगे sir अगर आपका tax है तो tax factoring कर लो 1-3 मान लेते हैं 50% है तो आपका 5 रुपे का खर्चा ब्याज का बन रहा है और एक रुपे कौन सा खर्चा पढ़ रहा है आपको जो आपको आने वाले 5 सालों में देना है तो हर साल आपका 1-1 रुपे का खर्चा होगा तो इसका मतलब ultimately हम इसको प्लस कर देंगे इसको क्या करेंगे यानि आपका खर्चा 5 रुपे जो दिख रहा था वो 5 रुपे के बराबर नहीं है वो खर्चा कितना है आपका actual माईने में 6 रुपे तो formula देखिए ये तो हो गया interest RV यानि redeemable value minus NP तो difference कितना extra payment करना है 5 साल के बाद and number of year तो उससे आपको पता चल जाएगा कि extra हर साल का खर्चा कितना हैगा तो पहले आप इस formula को उपर वाले part को समझेए फिर नीचे आएंगे हम simple सी बात है ना 5 रुपे बोला interest का लग रहा है सर और 1 रुपे और future में दीरे दीरे करके payment करेंगे तो ऐसे situation में हमारा 6 का खर्चा होगी हर साल का तो और सर ये जो खर्चा है वो 1 साल का नहीं है ये खर्चा जो है 5 सालों में जाएगा तो actual जो आपका payment है ना वो payment आप नीचे क्या रखते हो net proceeds तो net proceeds आपको average लेना पड़ेगा जब आपको data दो time का मिल जाए एक आज का एक कल का तो actual आपको कितने का benefit हुआ उसको average करके निकालते हैं तो इसका मतलब सर आरवी कितना था आपका 100 और एनपी कितना था आपका 100 और एनपी कितना है 100 divided by 2 average कर देंगे that is 102 रुपे 50 पैसे आपका यहाँ पे net proceeds actual माना जाएगा average basis पे और अगर मैं आपसे पूछू अब cost निकालो तो cost बड़ा easy से निकाल सकते हैं सर 6 रुपे का खर्चा है 6 रुपे समझ में आ रहा है कैसे खर्चा है अब 6 रुपे का खर्चा है और आपका cost कितना है 102 रुपे into में क्या कर दो rate बताने क्या आ रहा है ज़रा सरी आ गया 5.85 पर्सेंटेज अगर आपको यह बात समझ में आ गया तो formula आपको लगेगा यह कुछ हाई नहीं formula में तो यह वाला portion क्या है अगर आप ध्यान से देखिए तो यह वाला portion क्या है मैं बताता जाता हूँ सर यह वाला portion क्या है ब्याज का खर्चा यह वाला portion क्या है extra burden जो आएगा आपके उपर 5 सालों में और N क्यूंड डिवाइड किया N क्यूंकि हर साल का खर्चा आपको हर साल दिखाना चाहिए और यह वाला क्या है आपका average कितना है तो मैंने यहां क्या करा 5 रुपे खर्चा interest 1 रुपे हर साल का और 6 हो गया डिवाइड कर दिया तो इस तरीके से हमारा एक rate निकल के आगया समझ रहे बत को तो इसे भियाब पे हमारा यह formula तयार हो गया formula कुछ नहीं है बस यह simple साई के actual हमें जो actual yield मतलब के actual जो हमारा interest का factor पड़ेगा हम इतने दूर दूर तक सोचना पड़ेगा FM के अंदर हम तो normally सोचते हैं कि अभी यह हो रहा यह हो रहा percentage निकाल दे financial management पे असर नहीं होगा आपको सारा सुरू से लेके end तक और financial management हमेशा future data पे काम होता है ना कि जो काम हो चुका है इसको करने के बाद हम rule लगाएंगे फिर हम सोचेंगे इस काम को करना है या फिर नहीं करना है accounts जो होता है हमेशा किस पे होता है past के चीजों पे transaction and event जो हो चुका होता है उसके उपर होता है financial management कभी नहीं जब काम ही हो चुका है तो अब क्या decision लेके फाइदा है आपका आपको पहले ही plan करना पड़ता है तो हमेशा देखो करने question में तो company planning ये purpose ये plan कर रहा है तो हर बार इसमें conclusion इसलिए पूछा जाता है कि आपको काम करना चाहिए या नहीं करना चाहिए तो ये formula बताइए आपको समझ में आ गया rb क्या है redeemable value जितने का आपका redemption करना है अब redeemable value ना कई बार आप बच्चे बोलते हैं sir अगर redeemable value आपका 100 रुपे से कम हुआ तो 100 रुपे से कम generally होता नहीं है आपसे मैं 100 रुपे ले लूँ और मैं बूलो आपको वापसी 90 दूँआ तो आप पैसे ही नहीं दोगे मुझे वापस करने का मतलब redeemable value और मैं आपसे बूलो 100 आज दे दो तो हम minus करके निकाल देंगे कुछ एक question में आ गया था पेपर में अब वो technically question गलत था question पेपर के अंदर ठीक है पांच प्लस एक क्यों करा 5 प्लस एक इसलिए किया 5 हमारा क्या बन रहा था sir 5 हमारा बन रहा था ये interest कैसे निकला interest 10 मैंने assumption लिया मेरा interest जो है वो है rupees 10 का और tax है मेरा assumption 50% तो ये तो हो गया interest का खर्चा और एक एक रुपे 5 रुपे जो extra आपको beer करना पड़ रहा है after 5 year हर एक साल को बांट दिया गया तो एक एक रुपे का खर्चा तो इसका मतलब total आपका इस साल का खर्चा 6 रुपे माना जाएगा ultimately और divided by N क्यों किया ताकि एक साल का खर्चा निकाल पाए यहाँ पे N इसलिए कि समझे बात अगर आपको ये समझ में आता है तो KP exactly same है इसलिए मैं एक वाले point पे मैंनत कर रहा हूँ और दूसरे पे तो आपको समझ में आ जाएगा सार वहाँ पे formula मुझे समझाना नहीं पड़ेगा average क्या होता है average repeat का मतलब कि average का मतलब क्या होता है आपको 2 digit दे दी और बोला जा average निकालो क्योंकि आपको पैस 2 digit है मैंने बोला आज आपकी कमाई 60 रुपय है कल कमाई आपकी 80 है बताओ आपकी कितनी कमाई है तो आपको average बताना पड़ेगा 60 और 80 और 2 से divide कर देना होगा समझ रहे हो point को है कि ने average निकालने के लिए जितने number होते हैं इसलिए हम यहाँ पे average निकाल देते हैं क्योंकि यह fluctuate हो जाता है हमारा आने वाले time तो sir एक और सवाल जो कर रहे थे उस सवाल को दूसरे वाले point को भी cover ही कर लेते हैं point number 2 sir formula एक बार और लिख देता हूं kd is equal to i 1 minus में t plus rv minus np और कई बार ना rb के जगह पे rb भी बोल देते हैं वो तो हर book के अंदर अलग-अलग word यूज हो जाता है लेकिन यह सारे standard word है आप exam में यूज कर सकते हो divided by rv plus में np divide 2 यह रह गया इसको divide इदर कर रहा हूं ठीक है divide n और into में 100 है यह चलिए सर i क्या है question में सर 13 रूपए t कितना है 1 minus 0.35 बताते जाएगा अब plus का symbol है plus rv कितना है question कहता है इसमें if the debenture are redeemed at the end of 10th year तो time कितना हो गया 10 साल end और कितने percent premium 15% यानि 10 साल बाद आप उसको return करोगे 115 समझ में 115 कैसे 100 तो return कर नहीं थे और 15% premium पे return कर रहेगे मतलब 115 minus में NP NP कितना था हमारे सवाल में देखो 86 निकाल लिया था पहले तो NP क्या हो जाएगा 80 क्योंकि सवाल तो यही है वही चला रहा है न सवाल तो 86 divided by यानि 86 मिले और payment 115 करने है तो कितने साल में यह खर्चा जाएगा 10 सालों में चला गया अब इसको divide कर देंगे सभी को average मान के यानि सर 115 प्लस में 86 divided by 2 into 100 चलिए इदर solve कर देते हैं आगे सर सबसे पहले 13 को इससे multiply कर देते हैं 1-1 करके 0.65 into 13 यह 8.45 प्लस अब इसको solve कर देते हैं 115 माइनस में 86 divided by 10 2.9 divided by अब इसको solve कर देते हैं 115 माइनस में 86 divided by 2 100.5 into में 100 अगर नहीं दिख रहा तो इसको थोड़ा इदर कर देते हैं तो यह आ गया हमारा 8.45 प्लस में 2.9 divided by 100.5 सर रेट जो आया ने इफेक्टिव रेट इसको इफेक्टिव रेट भी बोल सकते हैं 11.29 इसको 3.0 भी बोल सकते हैं अप्रॉक्समेट कोई दिखकत है इसमें कैल्कुलेट कर लिजे 0.35 कैसे आया यह 35% टेक्स था तो इसको हमने 0.35 कर दिया परसंटेज को 0.35 कर दिया मैंने परसंटेज को 0.35 कर दिया मैंने परसंटेज को 10-year है end time yes 10-year तो end time ही है Np में हमें premium add क्यों नहीं किया आपका ना देखो वो पैसे वापसी करते के time पे premium है लेते time पे premium होगा वो add होगा इसु के time पे premium वो premium कौन सा है देखो redemption करते timeपे वो premium थोड़ी आएगा वो तो हम देंगे यह दोनों फरक है इशू वाला प्रीमियम लिखा है मैंने आरवी रिडीमेबल वेल्यू 100 रुपे का डिबेंचर था और 15% एक्स्टरा देंगे तो 115 रुपे रिडीमेबल वेल्यू आपने दो लिये है दो लिये हैं, मैंने दो क्या लिया है डिवाइडिड वाइड दो ये तो फॉर्मूले का पार्ट है एवरेज निकालने के लिए दो डिवाइड करते हैं दो साल नहीं है, ये दो है साल तो, अच्छा, यहाँ पे साल में दो सही तो ये एन है, ये दो तो फॉर्मूले का ही पार्ट है आप गलत तो नहीं समझ रहें यहां देखो 10 लिया है N यहां पे है यह formula का part है 2 formula देखिए पीछे यह देखिए यह 2 formula का part है N यहां लिया जाता है ठीक है कोई परेशानी है तो बताइए इसमें कोई समझ में आगे clear है 100 प्लस में 15 15% हमें वापस करना है तो 15% हो गया premium और 100 रुपे का debenture था अब काफी बच्चे पूछ रहे है 115 कैसे आया देखो face value हमारा 100 रुपे और इसे redeem करना है at 15% premium पे यह सवाल में given है line तो 115 बन गया यह ठीक है हुआ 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 है